Donné l'argent, il m'a dit viens mon ta situation pro. Un, deux, trois, c'est qui disent qui arrive. Il n'est pas sous, il n'est
के नीचे बुन के चीज क्या है हमने जानी तेरे सुर।
ऑल राइट गाइस, तो अभी आप लोग जिस वाली वीडियो को प्रीव्यू पे देख रहे हो गाइस, अभी के टाइम पे ना कुछ इस टाइप की जो लिरिक्स वीडियो है इंस्टाग्राम के अंदर बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में चल रही है। तो गाइस अगर आप भी कुछ इस टाइप की वीडियो को एडिट करना सीखना चाहते हो तो इस वीडियो को शुरू से लेके पूरा लास्ट तक देखना। इस वीडियो के अंदर गाइस मैंने आपको कंप्लीट बताया है कि आखिर कैसे आप लोग कुछ इस टाइप की वीडियो को एडिट कर सकते हो, वो भी काफ़ी कम टाइम में। तो वीडियो में एंड तक जरूर से बने रहना। तो चलिए गाइस हम चलते हैं अपने फोन की स्क्रीन पर और बिना किसी देरी के अपनी वीडियो एडिटिंग को सीखते हैं। ऑल राइट गाइस, तो इस वाली वीडियो को एडिट करने के लिए सबसे पहले गाइज यहाँ पर आप लोगों को अपना alight motion open कर लेना होगा। जैसे ही गाइज यहाँ पर आप अपना alight motion open कर लेते हो, सबसे पहले आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके nine is to sixteen ratio select करना है और यहाँ पर ना आप सॉलिड ब्लैक कलर का बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेना और यहाँ पर आपको क्रिएट प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना होगा। अब जैसे ही आप लोग इतना कर लेते हो, अभी सिंपली से गाइज आपको करना ये है, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आ जाना है ऑडियो पे और जिस भी ऑडियो पर यहाँ पर आप अपनी वीडियो को एडिट करना चाहते हो उस ऑडियो को यहाँ से ले लेना। बट अगर आप मेरी तरह किसी वीडियो से ऑडियो लेना चाहते हो तो सबसे पहले उस वीडियो को सेलेक्ट कर लेना और वीडियो को सेलेक्ट करने के बाद सबसे पहले वीडियो पे क्लिक करना, सबसे ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करके इसको एक्सट्रैक्ट ऑडियो करना। एक्सट्रैक्ट ऑडियो करने के बाद सिंपली से वीडियो पे क्लिक करके सबसे ऊपर डिलीट का एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, इसको डिलीट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ये डिलीट हो जाएगा। सो जैसे इतना हो जाता है, अभी आपको क्या करना है, आप लोगों को यहाँ से अपनी म्यूज़िक को प्ले करना है। सबसे पहले मैं इसका साउंड बंद कर लेता हूँ because बाद में रिकॉर्ड हो जाएगा, ठीक है, तो कॉपीराइट का इशू हो सकता है। तो यहाँ से मैं अपना साउंड बंद कर दी हूँ। आप लोग क्या करना है, अपना साउंड चालू करके सिंपली से यहाँ से आप, आप, आप अपनी म्यूज़िक को प्ले करना और आप ना अपने म्यूज़िक को अपने म्यूज़िक में बीट लगाना, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर अगर आप इस वाले सॉन्ग पर वीडियो बना रहे हो तो मैं आपको बीट बता देता हूँ। फर्स्ट बीट लगाना आप राइट तीन सेकंड में, सेकंड बीट लगाना गाइज आप लोग राइट सात सेकंड में, ठीक है। तो राइट सात सेकंड में लगा देते हैं। एंड जो थर्ड बीट है वो रहेगा राइट हमारा बारह सेकंड में, तो हम बारह सेकंड में आते हैं कुछ इस टाइप से और यहाँ पे एक बीट लगा देते हैं। अगला जो है गाइज वो रहेगा हमारा राइट सोलह सेकंड में एंड इसके अगला वाला जो है वो रहेगा हमारा राइट बीस सेकंड में, ठीक है, कुछ इस टाइप से। और जो लास्ट है बच जाता है वो है हमारा राइट छब्बीस सेकंड में, ठीक है। तो कुछ इस टाइप से आपको बीट ऐड कर लेना होगा। अब जैसे ही आप अपना बीट ऐड करते हो, और हाँ अगर आप अदर सॉन्ग पर वीडियो बना रहे हो तो जैसे कि अभी मैंने बताया यहाँ से म्यूज़िक को प्ले करना है और आप अपने अकॉर्डिंग अपना बीट ऐड कर सकते हो, ठीक है। सो जैसे इतना हो जाता है, अभी आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। सबसे ऊपर यहाँ पर देखो आपको एक शेप देखने को मिलेगा, ठीक है, यहाँ पे क्लिक करना और इस शेप को कहाँ तक रखना है आपको, फर्स्ट बीट तक रखना है, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पर लिखेंगे डियर my dear love ऐसा करके, ठीक है।
तो अभी हम क्या करेंगे, शेप सेलेक्ट करने के बाद शेप पे क्लिक करेंगे, सबसे ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करके इसको फिल कंपोजिशन एरिया पे क्लिक करना और ये पूरा फिल हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे। अभी इस पर क्लिक करना, कलर एंड फिल पर आना और ये वाला जो कलर है सेलेक्ट कर लेना आप। अब यहाँ से आप बैक करना, अब देखो कुछ ऐसा कलर देखने को मिलेगा। अगर आप थोड़ा और ब्लैक रखना चाहते हो तो यहाँ पर आप ग्रेडियंट पे जाके आप अपने हिसाब से कलर दे सकते हो, बट मेरे को ये कलर बेस्ट लग रहा है, ठीक है। सो जैसे इतना हो जाता है, अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले अपना लिरिक्स लिखते हैं स्टार्टिंग है। तो सबसे पहले यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, टेक्स्ट पर जाएंगे और जो भी हमारा लिरिक्स है, ठीक है, वो हम यहाँ पर लिख लेते हैं। तो स्टार्टिंग में जो रहता है वो रहता है my dear love, ठीक है, कुछ इस टाइप से। और यहाँ पर ना गाइज ये वाला जो हार्ट है ये मैं आपको टेलीग्राम पर अपने दे दूंगा, तो वहाँ से आप कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करते जाना, ठीक है। वैसे गूगल पर अगर जाके आप लोग लिखोगे हार्ट शेप कॉपी पेस्ट ऐसे करके तो आपको ये वाला हार्ट मिल जाएगा। सिंपली से वहाँ से कॉपी करोगे, एक क्लिक करोगे ऑटोमेटिक कॉपी हो जाएगा और यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना होगा। अभी आप इसको लिरिक्स जैसे लिख लेते हो, अभी सिंपल से इसको सेंटर में करना होगा। रोबोटो रेगुलर पे आके जो फॉन्ट यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर, इसका नाम है सॉल सिग्नेचर। तो ये आपको मैं टेलीग्राम पर दे दूंगा और कल भी मैंने दिया था, सेम फॉन्ट पे एडिटिंग हम किए थे, तो ये ऑटो मतलब ऑलरेडी अपलोड होगा, ठीक है। तो वैसे फिर भी मैं दे दूंगा आपको, ठीक है। सो जैसे इतना हो जाता है, अभी आपको इसका जो कलर है ना गाइज, इसको आपको वाइट करना है। अब यहाँ से ओके करके मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आके इसकी जो लेंथ है कुछ इस टाइप से बड़ा कर देनी है, ठीक है। अब बैक करते हैं, बैक करने के बाद इसकी जो लेंथ है हम कहाँ तक रखेंगे, फर्स्ट बीट तक। इतना करने के बाद गाइज अभी हम इस पर क्लिक करेंगे और बॉर्डर एंड शैडो पर जाके इसका शैडो जो है इनेबल कर देंगे, ठीक है। अब बैक करेंगे, बैक करने के बाद गाइज अभी आपको क्या करना है, सिंपल से इफेक्ट पर चलना है, सर्च पे जाना है और यहाँ पर गाइज आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे जाना है और यहाँ पर एस टी आर आई ऐसे लिखोगे तो यहाँ पर एक इफेक्ट मिलेगा स्ट्रिप्ट करके, ठीक है। इस पर क्लिक करना और इसको क्या करना है, स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक कर देना, ठीक है। जैसे ही करोगे ना तो यहाँ पर देखो कुछ इस टाइप से कलर वाला यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप अपने हिसाब से कलर, जो भी कलर जैसे जिस जिस भी एंगल में कलर रखना चाहते हो उस एंगल को ऐसे सेलेक्ट कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देखो जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ तो कुछ इस टाइप से आप सेलेक्ट कर सकते हो अपने एंगल्स को, ठीक है। यहाँ पर जैसा कि ये देख सकते हो, ठीक है, कुछ इस टाइप से। तो मेरे को इतना सही लग रहा है, मैं इतना ही कर देता हूँ। अभी आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल से पिंच आउट जो है इसको नहीं, इसको नहीं छेड़ना है। आपको इसके ऊपर कलर का ऑप्शन दिख रहा होगा, ठीक है। कलर पे क्लिक करके जो भी कलर ऐड करना चाहते हो, रेड या फिर जो कलर रखना चाहते हो वो कलर सिंपली से आप सेलेक्ट कर लेना। तो मैं येलो रख देता हूँ, सही लग रहा है। अब मैं करूँगा इसको बैक, ठीक है। बैक करने के बाद फिर से आपको इसी लिरिक्स पे क्लिक करना है और इफेक्ट पर जाना है और यहाँ पर ऐड इफेक्ट पर जाना है और सर्च पे जाना है और यहाँ पर आपको फ्रैक्टिकल सर्च करना है। जैसे ही फ्रैक्टिकल सर्च करोगे सबसे ऊपर आएगा फ्रैक्टिकल वार्ब, इस पर क्लिक करना, स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक कर देना। अभी आपको फ्रैक्टिकल पे क्लिक करना है और अभी ना आपको स्टार्टिंग में आके एक की लगा देना होगा। की लगाने के बाद सबसे एंड में आना और यहाँ पे भी एक की लगाना और यहाँ पर एक्स की जो वैल्यू है यहाँ पे आप बारह सौ कर देना, ठीक है। वाई की जो वैल्यू है इसको आप कर देना तेरह सौ, ठीक है, कुछ इस टाइप से। तो कुछ ऐसा हो जाएगा यहाँ पर, ये देख सकते हो, ठीक है।
सो अभी क्या करना, आप नीचे आना, मैग्नीट्यूड जो है ना इसको आप लोग पंद्रह परसेंट रखना, ठीक है, ज़्यादा मत रखना वरना बहुत बेकार लगेगा, पंद्रह रखना, उससे ज़्यादा नहीं रखना, ठीक है। तो कुछ ऐसे आपका ये सेक होगा, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, कुछ इस टाइप से। इतना करने के बाद फिर से इस पर क्लिक करना है, इफेक्ट पर जाना है और ऐड इफेक्ट पर जाना है। यहाँ पर सबसे नीचे टेक्स्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना, टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करना और यहाँ पे स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक करके टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को ऑन करना और यहाँ पर रेंज पे जाना। रेंज पे जाने के बाद एक की स्टार्टिंग में लगा देना, सबसे एंड के थोड़ा पहले आना और इसका जो स्टार्ट का पॉइंट है ना पूरा लास्ट तक कर देना, ठीक है, पूरा हंड्रेड परसेंट। अभी क्या करना, ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करके लेटर पे क्लिक करके इसको वर्ड कर देना और कंपोनेंट करके ना इसका जो यहाँ पे वैल्यू है अल्फ़ा का माइनस वन कर देना, ठीक है। तो कुछ ऐसा आपका यहाँ पर ये देख सकते हो एनिमेशन बन जाएगा, यहाँ पर ये देख सकते हो, ठीक है। सो यहाँ स्टार्टिंग का काम हमारा हो चुका है। चलो अब हम आगे का काम करते हैं। तो यहाँ पर हम आ जाएंगे अपने सेकंड बीट पे, मतलब फर्स्ट बीट के यहाँ पर एंडिंग में। अभी हम क्या करेंगे, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, मीडिया पर जाएंगे, जो भी आपका फर्स्ट फोटो है वो फोटो सेलेक्ट करना और इस फोटो की जो लेंथ है आपको फर्स्ट बीट तक रखना होगा, ठीक है, क्योंकि एक फोटो में हमारा दो लिरिक्स है इसलिए हमारा बीट इतना दूर दूर है, ठीक है। तो अभी आपको लिरिक्स कैसे लिखना है, लिरिक्स लिखने से पहले एक चीज़ और करना, लिरिक्स पे जाना, अपने फर्स्ट में जो लिखा था इस पर क्लिक करना, इफेक्ट पर जाना और यहाँ पर प्रैक्टिकल वार्प जो है ना इस पर क्लिक करके थ्री डॉट पे क्लिक करके इसका कॉपी इफेक्ट कर लेना। कॉपी इफेक्ट करने के बाद है ना सिंपल से फोटो पे आना और इफेक्ट पर जाके सबसे नीचे थ्री डॉट दिखेगा, क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना, ठीक है। तो आपके फोटो में ना कुछ इस तरीके से एनिमेशन बन जाएगा, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, कुछ इस टाइप से। तो इस तरीके से यहाँ पर एनिमेशन दे सकते हो। अब लिरिक्स लिखने के लिए सिंपल से लिरिक्स वाले लेयर पे क्लिक करना, यहाँ पे क्लिक करके इसको कॉपी लेयर करना और अपने बीट पे आके इसको पेस्ट लेयर कर देना, ठीक है। और अभी आपको यहाँ से म्यूजिक को प्ले करना है और सुनना है कहाँ तक हमारा फर्स्ट लिरिक बोलता है। तो हमारा फर्स्ट लिरिक गाइज यहाँ तक बोलता है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक घड़ी का एक आइकन बना है, इस पर क्लिक करना और इसकी लेंथ जो है यहाँ से कम करना, ठीक है। कट मत करना वरना आपका जो की फ्रेम है वो हट जाएगा, जैसा अभी मैंने किया ना सेम उसी तरीके से करना। अब इस पर क्लिक करना और एडिट टेक्स्ट पर जाना, यहाँ पे जाना और इसको पूरा कट कर देना, ठीक है। और आपका जो भी लिरिक्स है, ठीक है, वो आप अपना लिरिक्स लिखना। तो यहाँ पर बोला है रातें गिन के, ऐसा करके, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ रातें और गिन के, कुछ इस टाइप से गिन के इस तरीके से लिख लूँगा। और कुछ इस टाइप से आप थोड़ा सा यहाँ पे ये वाला ऐड कर सकते हो तो थोड़ा एस्थेटिक लगता है, देख सकते हो। अभी मैं इसको ओके कर दूंगा, बस कुछ नहीं करना है अब आपको। देखो यहाँ पर लिरिक्स में एनिमेशन भी आ गया, आपके फोटो में भी एनिमेशन आ गया। अब यहाँ से आपका दूसरा लिरिक्स बोलता है, ठीक है। तो यहाँ पे चाहो तो आप बीट लगा सकते हो। अब इस पर क्लिक करके यहाँ पर फिर से पेस्ट लेयर करना और इसकी जो लेंथ है सेम तरीके से यहाँ पे क्लिक करके इसको यहाँ से कम कर देना, ठीक है। अब इस पर क्लिक करके आप अपना म्यूजिक सुन लेना और आपका जो भी म्यूजिक में बोलता है वो यहाँ पर क्या करना, आप टैप करना। तो पहले इसको तो कट कर देना और जो आपका आगे का लिरिक्स है, ठीक है, तो उसको यहाँ पर टैप करना है, ठीक है, नींदे बुन के, कुछ इस तरीके से, ठीक है।
और यहाँ पे हार्ट वाला जो सिंबल है इसको पेस्ट करना, ओके कर देना। तो देखो हमारा फर्स्ट फोटो का जो लिरिक्स है वो रेडी हो चुका है, यहाँ पर ये देख सकते हो, ठीक है। बहुत ही सही लग रहा है, ये देख सकते हो, ठीक है। अब इसी तरीके से आगे फिर आना और प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना, मीडिया पर जाना और यहाँ पर क्या करना, अपना अगला फोटो जो है उसको ऐड करना और इसकी भी जो लेंथ है बीट तक रखना, ठीक है, अगले बीट तक। अब यहाँ पर भी आपको अपना लिरिक्स लिखने के लिए इस पर क्लिक करके और यहाँ पर क्या करना होगा, पेस्ट लेयर करना होगा, ठीक है। अब यहाँ से सबसे पहले आपको अपना म्यूज़िक को प्ले करके सुनना है कि कहाँ तक हमारा ये लाइन बोला जा रहा है। तो हमारा ये लाइन यहाँ तक ही बोला जा रहा है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, हमको कट मतलब छोटा नहीं करना पड़ेगा अपने लिरिक्स के लेयर को, ठीक है। तो अभी सिंपल से यहाँ पर जाना है और एडिट टेक्स्ट पर जाके ना इस पर इसको कट करना और आगे का जो लिरिक्स है सेम तरीके से जैसा अभी आप लोगों ने किया ना, सेम उसी तरीके से आपको यहाँ पे करना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देख लो, एक बार मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ क्या है ऐसा करके, ठीक है। ये है मेरा लिरिक्स। अभी मैं कुछ इस टाइप से यहाँ पर दे देता हूँ एंड ये देख सकते हो, ठीक है। हार्ट वाला एक लिरिक में देखो, जैसे कि यहाँ पर एक लिरिक में मैंने ये वाला सिंबल दिया है और एक लिरिक में मैंने हार्ट वाला सिंबल दिया है। अब यहाँ पे भी एक लिरिक में ये वाला सिंबल दिया है। अब यहाँ पे फिर से हम पेस्ट करेंगे तो यहाँ पर ना हार्ट वाला हम सिंबल देंगे, ठीक है। इसको हम यहाँ से छोटा कर देंगे एंड अगला इस पर क्लिक करेंगे और अगला जो लिरिक्स है यहाँ पे कट करके अगला टैप करेंगे तो यहाँ पर जो अगला जो लिरिक्स है वो मैं यहाँ पर अपना टैप कर लेता हूँ, ठीक है। बस इसी तरीके से गाइज आपको करते जाना है, ठीक है। बाकी यहाँ पर मैंने स्टार्टिंग में सब कुछ बता दिया है, लिरिक्स में एनिमेशन वगैरह कैसे ऐड करना है, कलर कैसे ऐड करना है, सारी चीज़ें मैंने बता दी है यहाँ पर। तो अब तो आप कर लोगे यहाँ पर, बस इसी तरीके से करते जाना है, ठीक है। तो ये ऐसा कर देते हैं, ठीक है, एंड इसे सिंबल ये वाला पेस्ट कर देते हैं। देखो तो ये हमारा दूसरा वाला भी लिरिक्स रेडी हो चुका है, ठीक है। सो अभी अगर मैं आपको प्ले करके दिखाऊँ ना, एक चीज़ और करना है गाइस, आप लोगों को ना अपने लिरिक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर सबसे पहले ना एक सेकंड बैक करना, फोटो पे क्लिक करना है और यहाँ पर जाना इफेक्ट पर और यहाँ पर क्या करना, आप लोग ऐड इफेक्ट पे क्लिक करना और यहाँ पे सर्च पे जाना और फेड सर्च करना, ठीक है। फेड सर्च करोगे तो फेड इन आउट आएगा, इस पर क्लिक करके स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक कर देना। अब फेड इन आउट वाला जो लेयर है इस पर क्लिक करके यहाँ पे थ्री डॉट पे जाके कॉपी कॉपी कर लेना इसको और जितने भी फोटो यहाँ पर आप ऐड करते हो, ठीक है, जितने भी फोटो आप यहाँ पर जैसे कि ये वाला फोटो ऐड किए तो इस पर भी जाना, इफेक्ट पर जाना और थ्री डॉट पे क्लिक करके ना इसको भी पेस्ट इफेक्ट कर देना, ठीक है। और इसका भी जो आप लोगों ने यहाँ लिरिक्स पे है किया था, यहाँ पर इफेक्ट पर जाना, प्रैक्टिकल वार्प जो है कहाँ पे है, ये है, ठीक है। इस पर क्लिक करके कॉपी इफेक्ट करना और इसको भी यहाँ पे फोटो में पेस्ट कर देना, क्योंकि सेम एनिमेशन हमको चाहिए तो पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो देखो ये भी हमारा रेडी हो चुका है। अगर मैं प्ले करके दिखाऊँ ना तो यहाँ से आप देखना कितना बढ़िया यहाँ पर हमारा लिरिक्स एडिट हुआ है, ये देख सकते हो, ठीक है। कुछ इस टाइप से ये हमारा चल रहा है, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको लिरिक्स को अपने इस वीडियो को एडिट करना है, ठीक है। लिरिक्स वगैरह का मैंने सारा चीज़ें यहाँ पर बता दिया। अब सेम तरीके से फिर से इस पर जाना, यहाँ पे बीट पे आना और मीडिया पर जाके अगला जो फोटो है सेलेक्ट करना, इसकी लेंथ है बीट तक रखना और सेम तरीके से जैसे जैसे अभी मैंने बताया था अपने इसको यहाँ पे क्लिक करके कॉपी करना और यहाँ पे पेस्ट करना, एडिट पर जाना, अपना लिरिक्स चेंज करना, फिर से सुनना सेकंड लाइन कहाँ से, इसी तरीके से बस आपको करते जाना होगा, ठीक है। और फेड इन आउट को और प्रैक्टिकल वार्प को यहाँ पर आपको पेस्ट करते जाना है, ठीक है। और बस आप लोगों ने जैसा प्रीव्यू पे वीडियो देखा है ना, वो बन के रेडी हो जाएगा।
एक चीज़ और उसमें देखा होगा कि वीडियो में ना ग्लो इफेक्ट होता है, तो भाई वो ग्लो इफेक्ट ना alight motion के अंदर नहीं हो पाएगा। उसके लिए एक नोड वीडियो एडिटर करके एक ऐप है, उसके अंदर आप ग्लो इफेक्ट ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो वीडियो कंप्लीट होने के बाद उस ऐप को डाउनलोड करना और यूट्यूब पर जाके सर्च करके देख लेना कैसे उसमें ग्लो ऐड करते हैं। बहुत ही सिंपल है। वैसे यहाँ पर मैं, मेरे पास वो ऐप नहीं है फिलहाल, इसलिए अभी यहाँ पर मैं नहीं बता पा रहा हूँ, बट बहुत ही ईजी है, आप डाल लोगे, ठीक है। इसके बारे में मैंने दो तीन वीडियो भी बनाया है, हो सके तो मैं डिस्क्रिप्शन पर आपको वीडियो दे दूँगा, ठीक है। तो बस इसी तरीके से आपको इस टाइप की वीडियो को एडिट करना है। अब जैसे ही आपकी एडिटिंग कंप्लीट हो जाती है ना, यहाँ पर मैं पूरा करके नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, बाकी यहाँ पर मैंने बता दिया है कैसे कैसे करना है, होप सो समझ गए होगे। अब जैसे ही आपकी एडिटिंग कंप्लीट हो जाती है, अभी आपको इस एरो पे क्लिक करना है, एक्सपोर्ट पे क्लिक करके आपको अपनी वीडियो को अपनी गैलरी के अंदर सेव कर लेना है। तो कैसी लगी वीडियो कॉमेंट करके ज़रूर से बताना, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करना। बाकी गाइज हम मिलते हैं किसी ऐसी कमाल की इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गाइज जय हिंद, वंदे मातरम।